नमस्कार साथियों, स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल में। अरस्तु का अनुकरण सिद्धांत पढ़ेंगे साथियों, बिल्कुल संक्षेप में उनके जीवन के बारे में और फिर अनुकरण सिद्धांत है क्या उनके दृष्टिकोण से वो हम पढ़ेंगे। जन्म अरस्तु का हुआ तीन सौ चौरासी ईसा पूर्व में मकदूनिया में सदगिरा नामक नगर में और यूनान के उत्तरी भाग में नगर पड़ता है। मृत्यु उनकी तीन सौ बाईस ईसा पूर्व में। गुरु है उनके प्लेटो, एथेंस का मस्तिष्क माना जाता है अरस्तु को। आगे साथियों चार सौ से अधिक इनकी किताबें हैं। हमने एक वीडियो में सभी पाश्चात्य सिद्धांत के जो लेखक हैं, पाश्चात्य विद्वान, ठीक है, उनकी रचनाओं को रखा था और अरस्तु की कुछ महत्वपूर्ण रचनाओं को भी आपके सामने रखा। लेकिन दो किताबें मैं अब अभी आपको बताऊंगा। इसमें काव्यशास्त्र, जिसको पोइटिक्स कहा जाता है, और यूनानी भाषा में इस पुस्तक का नाम है पेरीपोइटिक्स, ठीक है। और पचास पृष्ठों में कृति है जो रचना है, और ग्रीक भाषा यूनानी भाषा में है जी, और छब्बीस अध्याय हैं इसके। दूसरी पुस्तक जो महत्वपूर्ण है, जो पूछी जा सकती है, उसको कहते हैं भाषा शास्त्र, उसका नाम है भाषा शास्त्र। रेटोरिक इसका यूनानी भाषा का नाम है, और इसको तेरवनेस रेटोरिक केस भी कहा जाता है। आगे साथियों, अरस्तु ने कला के संबंध में क्या विचार रखे हैं? अरस्तु अनु अनुकरण सिद्धांत के समक्ष में कहते हैं कि अरस्तु ने कला को भौतिकवादी दृष्टि से नहीं माना है। किसने माना है? प्लेटो ने माना है, ठीक है। प्लेटो जो है इनके गुरु हैं, और प्लेटो मानते हैं कि जो कला, जो काव्य राष्ट्र के लिए काम नहीं आता है, राष्ट्र के काम नहीं आता है, समाज के काम नहीं आता, वो व्यर्थ है, ठीक है। तो यही होता है भौतिकवादी दृष्टिकोण कि अगर कोई चीज़ काम में आ रही है तभी उसका प्रयोग करें, नहीं आ रही है तो भाई उसको फेंक दो, उसको त्याग दो। लेकिन आपको बताऊं कि अरस्तु का मानना ये नहीं था, ठीक है, बल्कि जहाँ पर बताऊं कि वर्ण विन्यास गलत है, जहाँ पर मैं सही कर दिया। तो आगे बढ़ते हैं साथियों, क्या आ, कैसा उनका विचार है अनुकरण के लिए। अनुकरण सिद्धांत के समक्ष वो कहते हैं अरस्तु कि सौंदर्यवादी दृष्टि, ठीक है, अनुकरण सिद्धांत की उन्होंने सौंदर्यवादी सौंदर्यवादी दृष्टि को अपनाया है। उनकी प्रसिद्ध मान्यता है क्या है कि कला प्रकृति की अनुकृति है, ठीक है, कला प्रकृति की पुनरावृत्ति भी कह सकते हैं या पुनः प्रस्तुति, पुनः प्रस्तुति, प्रस्तुति, ठीक है, पुनः प्रस्तुति या अनुकृति, ऐसा माना है अनुकरण के समक्ष में अरस्तु ने। अरस्तु ने अनुकरण के लिए मिमोसिस या माई मिसिस का प्रयोग किया, ठीक है, जिसका अंग्रेजी अनुवाद होता है इमिटेशन, ठीक है। भिन्न भिन्न क्षेत्रों में कार्य करने वाले कलाकार अपने माध्यम के अनुसार भौतिक जीवन या जगत का अनुकरण करते हैं। कोई भी हो, कोई भी रचनाकार हो, कोई भी चित्रकार हो, कलाकार हो, तो अपने अपने माध्यम से भौतिक जीवन का वो जीव जगत का अनुकरण करते हैं, फिर वो उस रचना को उसमें प्रस्तुत करते हैं, ठीक है।
आगे अरस्तु ने लिखा है कि वे मनुष्य का ही नहीं वरन कार्यरत मनुष्य का और जीवन का अनुकरण करते हैं। क्या कहते हैं? वे मनुष्य का ही नहीं वरन कार्यरत मनुष्य का और जीवन का अनुकरण करते हैं। अरस्तु के अनुसार अनुकरण ना केवल नकल न होकर पुनः प्रस्तुति है, ठीक है, बल्कि यदि मैं प्रकृति को देख रहा हूँ, ठीक है, और प्रकृति की छाप मतलब उसके पेड़ पौधे वृक्ष मतलब नदियाँ खाइयाँ, फिर उसके पश्चात हम बोले समुद्र, पहाड़ मैं देख रहा हूँ, ठीक है, मैं अभी अगर मैं चित्रकार हूँ, कलाकार हूँ, तो मैं उसकी उसका जो स्केच है है ना, वो मैं एक पन्ने के ऊपर उकेरूँगा, ठीक। तो ये प्रस्तुतिकरण हुआ, पुनः प्रस्तुतिकरण हुआ, ना कि नकल। यही अनुकरण के सिद्धांत में अरस्तु कहना चाहता है, ठीक है जी। अगर मैंने पहाड़ पेड़ पौधों की मैंने बात करी है अपनी कविताओं में, अपनी रचनाओं में, तो वो पुनः प्रस्तुति हुई, ना कि नकल हुई, ठीक है ना, यही कहना चाह रहा है। आगे साथ ही अनुकरण के तीन प्रकार माने हैं अरस्तु ने। कितने माने हैं? तीन। पहला है वस्तुएं जैसी थी अथवा है ये प्रतीयमान रूप है। क्या है? प्रतीयमान रूप, वेरी इंपॉर्टेंट है साथियों, पूछा जा सकता है। अगला है वस्तुएं जैसी कहीं या समझी जाती हैं, ये संभाव्य रूप है, और वस्तुएं जैसे होनी चाहिए ये आदर्श रूप है। अभी साथियों इसको हम दो रूपों में ले सकते हैं। ये तो रहा अनुकरण सिद्धांत प्लेटो के अनुरूप, लेकिन माफ़ करिएगा अरस्तु के अनुरूप, ठीक है, ये अरस्तु के अनुरूप है। अभी ये कहीं ना कहीं मैच खाता है, मेल खाता है प्लेटो के अनुरूप भी, ठीक है। प्लेटो ने पहला स्टेप क्या माना था? विचार, है ना, विचार माना था ना साथियों, हमने वीडियो में समझाया था विचार, और वो विचार है जे वस्तुएं जैसी होनी चाहिए, ठीक है, आदर्श रूप, मतलब विचार जो है वो ईश्वर का रूप है, वो सबसे पहले है, ठीक है। फिर क्या है दूसरा, वस्तुएं जैसी होनी चाहिए या समझी जाती है संभाव्य रूप, ठीक है, ये है जगत, ओके, ये जगत है। अभी तीसरा रूप क्या है, वस्तु जैसी थी अथवा है, ये प्रतीयमान रूप है। जो बोले कि पहले हम विचार को समझ लेते हैं, फिर दूसरे नंबर पर हम समझेंगे कि ये बड़े ही कारपेंटर द्वारा बनाया गया एक मेज़ है या कोई कुर्सी है, ठीक है। और तीसरे नंबर पर आएगा चित्रकार। चित्रकार ने उस आ, मेज़ को देखा और फिर उसका कोई चित्र बनाया, ठीक है, यही प्रतीयमान रूप कहा गया है, ठीक है। तो ये तीन स्टेप है अनुकरण के, अनुकरण अरस्तु के अनुसार, ओके। तो अगर हम देखें प्लेटो के अनुसार भी यही है। ये तीसरा स्टेप जो है आदर्श रूप लिखा गया है, हम इसको विचार समझ सकते हैं। दूसरे स्टेप को हम बड़े द्वारा बनाया, बनाया गया मेज़ कह सकते हैं, और तीसरे को हम चित्रकार द्वारा बनाई गई उस मेज़ की कलाकृति, ओके। तो चलते हैं आगे।
थोड़ा और समझ लेते हैं अरस्तु के अनुकरण सिद्धांत को। अरस्तु का अनुकरण सिद्धांत एक स्तर पर प्लेटो का अनुकरण सिद्धांत की एक प्रतिक्रिया कह सकते हैं। ठीक है, प्लेटो का जो अनुकरण सिद्धांत था वो अरस्तु को थोड़ा सा अच्छा नहीं लगा, ठीक है, और उन्होंने इसी को ध्यान में रखते हुए थोड़ा सा उसमें सुधार किया है और दूसरे स्तर पर उसका विकास भी किया है। महान दार्शनिक प्लेटो ने कला और काव्य को सत्य से तिहरी दूरी पर कहकर उसका महत्व बहुत कम कर दिया है। यही होता है भौतिकवादी दृष्टिकोण। ठीक है, कला और काव्य को माना तो है इम्पोर्टेंस, उसकी इम्पोर्टेंस मानी तो है कला और काव्य के प्लेटो ने, लेकिन तभी मानी है कि हाँ अगर वो सत्य का साथ दे और राष्ट्र के काम आए, समाज के काम आए, नहीं तो उसका कोई अर्थ नहीं है। ठीक है ना। तो उसके शिष्य अरस्तु ने अनुकरण में पुनर्रचना का समावेश कर दिया, जिन्हें पुनः प्रस्तुतिकरण भी कह सकते हैं या प्रकृति का अनुकृति अनुकृति भी कह सकते हैं। आगे उसके शिष्य अरस्तु ने अनुकरण में पुनर्रचना का समावेश किया है। उनके अनुसार अनुकरण हूबहू नकल नहीं है। वो कह रहे हैं कि अनुकरण जो है वो हूबहू नकल नहीं है, बल्कि पुनः प्रस्तुतिकरण है। ठीक है, पुनः प्रस्तुतिकरण है। ओके साथियों, अभी देखो साथियों एक उदाहरण है। यदि आप अचानक कोई शेर देख लें, है ना, आपके रास्ते में शेर आ जाए तो आप डर जाएंगे, है ना, वास्तव में आपने शेर देख लिया। लेकिन यदि आपने कोई शेर का चित्र देखा, है ना, तब आपको डर नहीं लगेगा, बल्कि हो सकता है कि आपको अच्छा लगे मन को। तो यही तो होता है, यही रचना है साथियों, अनुकरण का सिद्धांत यही नकल, ठीक है ना, पुनः प्रस्तुतिकरण किया शेर की रचना का। आगे आगे साथियों, उनके अनुसार अनुकरण हूबहू नकल नहीं है, बल्कि पुनः प्रस्तुतिकरण है, जिसमें पुनर्रचना भी शामिल होती है। अनुकरण के द्वारा कलाकार सार्वभौम को पहचान कर उसे सरल तथा इंद्रिय रूप से पुनः रूपागत करने का प्रयत्न करता है। क्या कहा जा रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट पंक्ति है साथियों ये, बहुत ज़्यादा। क्या है, अनुकरण के द्वारा कलाकार सार्वभौम मतलब सब कुछ पहचान लेता है, ठीक है, अनुकरण के द्वारा जो हो रहा है। अभी शेर का चित्र है, वो उसने देख लिया, उसको डर नहीं लगा। यदि शेर को देख लेता वो डरता ना, है ना, उसको जान का खतरा होता। तो यही तो है, इंद्रिय रूप से फिर उसको ग्रहण करता है और पुनः रूपागत करने का प्रयत्न करता है। कवि प्रतीयमान, संभाव्य और आदर्श तीनों में से किसी का अनुकरण करने के लिए स्वतंत्र है। वह संवेदना, ज्ञान और कल्पना, आदर्श आदि द्वारा अपूर्ण को पूर्ण बनाता है। ओके, तो यही है भाई बात। प्लेटो से भी अधिक मान्यता जो है अनुकरण सिद्धांत को मिली है, वो है अरस्तु के अनुकरण सिद्धांत को। क्या कहा जा रहा है, जहाँ एक जिज्ञासा स्वाभाविक रूप से होती है कि अरस्तु ने काव्य विवेचन में अनुकरण को इतना महत्व क्यों दिया, नकल को क्यों इतना महत्व दिया। इस संदर्भ में निम्नलिखित कारणों का उल्लेख किया जा सकता है। पहला है, कि अरस्तु से पूर्व उनके गुरु प्लेटो ने काव्य तथा अन्य कलाओं को अनुकृति व्यापार दर्शन से संबंध होने के कारण ही हीन समझा था। ठीक है, वो मानते थे कि ये नकल से संबंधित है, हूबहू जैसी चीज़ है वैसी ही प्रस्तुत कर दी जाती है, इसलिए ये बेकार चीज़ है, इसका समाज में कोई स्थान नहीं है। प्लेटो का मानना यही था। अरस्तु ने उसे मात्र काव्य और सृष्टि के संबंध में ग्रहण किया। ठीक है ना, तो हर चीज़ की नकल नहीं हो सकती है, बल्कि अरस्तु मानता है कि वो सिर्फ पुनः प्रस्तुति हो सकती है, अनुकृति हो सकती है। इससे उन्होंने अनुकरण का अर्थ और उसकी ध्वनियों को परिवर्तित कर दिया। दूसरा क्या कहा जा रहा है कि अरस्तु ने प्लेटो के समान चित्र और काव्य का स्पष्ट रूप से अनुकरण मूलक कहा है। ठीक है, स्पष्ट रूप से अनुकरण मूलक कहा है। आगे तीसरा है, अरस्तु काव्य में त्रासदी को सर्वाधिक महत्वपूर्ण काव्य के रूप में मानते हैं। त्रासदी को, ठीक है, उनका समस्त काव्य विवेचन त्रासदी के विवेचन के संदर्भ में हुआ है। त्रासदी में अनुकरण की प्रधानता होती है। अरस्तु के काव्य जीवन में अनुकरण की प्रधानता प्रधानता होना स्वाभाविक है। चौथा, ग्रीक भाषा में ग्रीक भाषा में ठीक है, कवि के लिए पोएतस शब्द का प्रयोग हुआ है, जिसका व्युत्पत व्युत्प व्युत्पत्त्यर्थ है कर्ता या रचयिता। ओके, पोएतस कवि के लिए कर्ता या रचयिता हम कह सकते हैं ग्रीक भाषा में। कवि घटनाओं का कर्ता नहीं होता बल्कि अनुकर्ता होता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। जो घटनाएं वो लिख रहा है किसी काव्य में, ठीक है, वो उसने थोड़ी ना की हैं, ठीक है ना। जो कोई भी घटना किसी काव्य किसी कहानी में रच रहा है कोई भी कवि लेखक, तो वो खुद थोड़ी उसने की, वो तो अनुकर्ता है। उसने जो देखा जो समझा उसको थोड़ा सा अनुकरण किया, नकल की और लिख दिया, पुनः प्रस्तुति की, जो उसने सामने देखा और हूबहू उसको उकेर दिया एक पन्ने के ऊपर। ठीक है जी, पन्ने के ऊपर उकेर दिया, बस यही कहा जा रहा है, अनुकर्ता है रचयिता लेखक। इस प्रकार अनुकरण की प्रधानता के समय पोएतस व्युत्पत्ति व्युत्पत्त्यर्थ से जुड़ जाता है। ठीक है, ये शब्द अनुकरण के लिए अरस्तु का विचार है कि प्रत्येक वस्तु पूर्ण विकसित होने पर जो हो, होती है उसे ही हम उसकी प्रकृति कहते हैं। क्या कहते हैं? जो पूर्ण विकसित हो गई कोई चीज़ उसे हम तो प्रकृति कहते हैं। प्रकृति इस आदर्श रूप की उपलब्धि की ओर निरंतर कार्यरत रहती है, किंतु कई कारणों से वह अपने लक्ष्य के प्राप्ति में सफल नहीं हो पाती। अनुकरण में प्रकृति के इन अभावों को कला द्वारा पूरा किया जाता है।
ठीक है, आगे वही पढ़ेंगे जो इम्पोर्टेंट है। इस प्रकार अनुकरण एक सर्जन क्रिया है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। अनुकरण एक सर्जन क्रिया मानी है। काव्य कला प्रकृति की सर्जन प्रक्रिया अनुकरण कहलाती है। जो कह, माफ़ करिएगा, काव्य कला प्रकृति की सर्जन प्रक्रिया अनुकरण करती हुई प्रकृति के अधूरे कार्य को पूर्ण करती है। इसी से काव्य में अनुकरण तत्व महत्व रखता है। तो साथियों इतना ही इस वीडियो में अनुकरण सिद्धांत के बारे में बहुत जानकारी है, इतनी बहुत संक्षेप में मैंने बताया। तो मिलते हैं अगली वीडियो में जब हम अरस्तु के विरेचन और त्रासदी के सिद्धांत को भी पढ़ेंगे।